हाय एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम ANM and GNM के वैकेंसी के बारे में बात करने वाले हैं। यहाँ पे जो पोस्ट का नाम है वो है ANM community health assistant urban, लेकिन इसके लिए ANM एंड GNM दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। कंप्लीट क्वालिफिकेशन चेक करेंगे और कैसे अप्लाई करना है, सिलेक्शन कैसे होगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे कोई एग्जाम नहीं होना है, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगा, बट किस बेसिस पे रिक्रूटमेंट होगा उसके बारे में भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। So ANM community health assistant urban post के लिए टोटल 35 वैकेंसी है। कैटेगरी वाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं एंड आपकी जो पोस्टिंग होगी वो प्लेस ऑफ पोस्टिंग यहाँ पे गिवन है, ठीक है। सैलरी कितनी मिलने वाली है यहाँ पे 13,000 पर मंथ। देखो ये जो वैकेंसी है contractual वैकेंसी है, मतलब contractual बेसिस पे आपको रिक्रूट करेंगे और इसका मतलब आप जानते हैं कि एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए आपको रिक्रूट करते हैं और उस उतना ही टाइम आपको यहाँ पे सर्विस करनी होती है। सो, कितने टाइम के लिए आपको यहाँ पर रिक्रूट करेंगे वो हम आगे डिस्कस करेंगे। बाकी यहाँ पे आप सैलरी देख सकते हैं 13,000 आपको हर महीने मिलेंगे। एज लिमिट रहेगी यहाँ पे 21 से 40 साल, मतलब मिनिमम आपकी 21 ईयर है, 21 इयर्स एंड मैक्सिमम 40 इयर्स है। सो, इसके लिए आपको फर्स्ट जनवरी 2024 ये कैलकुलेशन डेट है, जिसके अकॉर्डिंग आप ये देख सकते हैं कि आपकी एज 21 से कम ना हो और 40 से ज़्यादा ना हो। अब यहाँ पे सिलेक्शन किस बेसिस पे होगा उसको डिस्कस करने से पहले हम एसेंशियल क्राइटेरिया के बारे में डिस्कस करते हैं। यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, कौन अप्लाई कर सकता है। ये जो वैकेंसी आई हुई है इसके लिए ANM एंड GNM दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ये vacancy government of West Bengal की तरफ से है। दैट मीन्स वही स्टूडेंट यहाँ पे अप्लाई करेंगे जो पूर्वा वर्धमान के परमानेंट रेसिडेंट है। इसका डोमिसाइल आपको देना पड़ेगा एंड बंगाली में जो प्रोफिशिएंट है वो भी यहाँ पे ज़रूरी है। इसके साथ अगर आपने ANM किया है तो ANM के बाद West Bengal nursing council से रजिस्टर्ड होनी चाहिए और अगर आपने GNM किया है तो भी आपका West Bengal nursing council से रजिस्टर्ड होना चाहिए। तो ANM एंड GNM वाले अप्लाई कर सकते हैं। मेक श्योर आपका registration West Bengal nursing council से हो, साथ ही साथ आप बंगाली में प्रोफिशिएंट हो और पूर्वा वर्धमान के परमानेंट रेसिडेंट हो। तो ये सारे रिक्वायरमेंट्स हैं यहाँ पे अप्लाई करने के लिए। कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन है जिसमें मैं आपको बता दूं, जो आप एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे वो मैं अभी आपको दिखा दूंगी, उसी फॉर्मेट में आपकी एप्लीकेशन फॉर्म रहेगी और उसके साथ ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको सेल्फ अटेस्ट करने हैं और सेंड कर, कर देने हैं यहाँ पे जो गिवन एड्रेस है। सो मेक श्योर ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास हो। यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ी रहेगी, रिजर्व कैटेगरी के लिए फिफ्टी रुपीज़। बाकी कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में डिस्कस करने से पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पे जो सिलेक्शन होगा वो किस बेसिस पे होने वाला है। So ANM and GNM वाले जो कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई करेंगे उनके मार्क्स के बेसिस पे आपको यहाँ पे स्कोर मिलेगा। तो ANM में जो भी आपके मार्क्स आए हैं, जो ANM वाले हैं उनके ANM के मार्क्स यहाँ पे जुड़ेंगे और जो GNM वाले अप्लाई करेंगे उनके GNM के मार्क्स यहाँ पे जुड़ेंगे। मतलब ANM और GNM के जो मार्क्स है उसके बेसिस पे आपको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और डायरेक्ट आपका रिक्रूटमेंट होगा for the post of 35।
एंड इसके बाद यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, बंगाली में आपको बोलना, लिखना और पढ़ना आना चाहिए। लोकल लैंग्वेज की नॉलेज आपको होनी चाहिए क्योंकि ये West Bengal गवर्नमेंट की तरफ से वैकेंसी आई है। एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा रिजर्व्ड कैंडिडेट्स को as per state government rule, जो West Bengal का रूल है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे जो सिलेक्शन होगा वो ANM GNM के मार्क्स या एग्जामिनेशन के बेसिस पे सिलेक्शन होगा। एडिशनल सब्जेक्ट के मार्क्स यहाँ पे नहीं जुड़ेंगे। प्लस यहाँ कोई राउंड ऑफ नहीं किया जाएगा। जो भी आपके एग्जैक्ट जो भी परसेंटेज आए हुए हैं ANM GNM में वही यहाँ पे कंसीडर करेंगे। तो जैसा कि इस जॉब का जो नेचर है वो contractual है, प्योरली contractual बेसिस पे आपको रिक्रूट करने वाले हैं। तो आपकी जो इनिशियल पीरियड ऑफ सर्विस होगी वो मार्च 2025 तक है, मतलब आपका 2025 मार्च तक आप सर्विस करेंगे। और उसके बाद एक्सटेंड जो होता है ये सर्विस वो डिपेंड करता है आपके परफॉर्मेंस के बेसिस पे। अगर आपका परफॉर्मेंस सेटिस्फैक्ट्री होता है उसके बेसिस पे आपको रिन्यूड कर देते हैं फॉर फर्दर पीरियड। सो ये हायर अथॉरिटी अप्रूवल देती है। उसके बाद और बाकी बेसिक डिटेल्स है जो कि आप देख सकते हैं। और ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर किया जाएगा। जितनी भी नर्सिंग रिलेटेड वैकेंसीज होती है वो सारे पीडीएफ और नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाता है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। अब इसके बाद मैं आपको यहाँ पे जो इसकी एप्लीकेशन फॉर्म है ये आप देख सकते हैं, ये एप्लीकेशन फॉर्मेट है। इस फॉर्म को आपको प्रॉपर फिल करना है एंड इस फॉर्म के साथ साथ जितने भी डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको दिखाए हैं यहाँ पे, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको सेल्फ अटेस्ट करने हैं और उसके बाद सेंड कर देना है गिवन एड्रेस पे। इसकी एप्लीकेशन स्टार्ट हो गई है आज से ही। सो लास्ट डेट है 29 फरवरी 2024। बाकी कोई डाउट हो आप हमें कमेंट कर सकते हो। और ऐसे और भी वैकेंसीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। बहुत जल्द मिलते हैं ऐसे और भी नर्सिंग रिलेटेड वीडियोज़ के साथ। अब तक के लिए thank you so much and take care.